आपके पास poco x5 या फिर x5 Pro कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप app lock set कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। तो एप्लीकेशन लॉक करने के लिए जाएंगे आप सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्लिक कर लेंगे। app lock है, क्लिक कर लेंगे, टर्न ऑन पे क्लिक करना है और जो भी आपको app lock set करना है वो सेट कर लेंगे। यहाँ पे पैटर्न का ऑप्शन है, चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ना आप अपनी मर्जी का कोई पैटर्न, पिन, पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। तो मैं पैटर्न पे ही रहने दूंगी और 4 डॉट का कोई भी पैटर्न आप ड्रॉ कर लेंगे अपनी मर्जी का। दोबारा से वही वाला ड्रॉ कर देंगे ताकि कंफर्म हो जाए। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद अभी मैं Xiaomi account के लिए बाद में जाऊँगी तो इसलिए not now कर लिया है मैंने। वेट कर लेंगे, not now कर देंगे दोबारा से। और ये एप्लीकेशन आपको लॉक करने के लिए रेकमेंड कर रहा है और जिसे लॉक नहीं करना है उसको अनचेक करके यूज़ app lock पे क्लिक कर लेंगे। और इसको अभी मैं कैंसिल कर देती हूँ। तो यहाँ पे एप्लीकेशन जो रेकमेंड कर रहा था वो लॉक हो चुकी है और बाकी और लॉक करनी है तो इसे ऑन कर देंगे और जिसको अनलॉक नहीं करना है, मतलब लॉक नहीं करना है, उसको अनचेक कर देंगे। तो जो ब्लू कलर की है वो लॉक है, जो ग्रे कलर की है वो लॉक नहीं है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे फिंगरप्रिंट के लिए आप इसे इनेबल कर सकते हैं, साइड में लगा देंगे तो ये वेरीफाई होके सेट हो गया। app lock के लिए भी फिंगरप्रिंट काम करेगा आपका। Use face data, face lock भी ये आपका इनेबल हो गया है app lock के लिए। और इसके बाद इस पर क्लिक करेंगे तो इसका सेंसिटिव नोटिफिकेशन आप हाइड कर सकते हैं, जिसे ऑन कर देंगे उसके नोटिफिकेशन हाइड हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे जाएंगे तो आप app lock चेंज कर सकते, रिमूव कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है, और भी सेटिंग्स कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे। अब जिस एप्लीकेशन को हमने लॉक किया था वो यहाँ पे आप खोल के देख लेंगे तो देख सकते हैं कि फेस लॉक से ही खुल गया है। अगर फेस लॉक ना भी लगाओ तो आपका ये देख सकते हैं फेस लॉक वेरीफाई हो जाएगा और यहाँ पे आप फिंगरप्रिंट से भी खोल सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे app lock की सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।